Hello everyone, welcome back to our channel. आज की वीडियो में हम Class 12th का जो एग्ज़ाम्स है जो बहुत टाइम से पोस्टपोन हो रहे हैं उनकी बात करेंगे। जो भी 2020 के बच्चे, 2021 बैच के बच्चे हैं वो ये वीडियो बहुत ध्यान से देखें क्योंकि इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो हमने एक्सप्लेन करी है। अब आज के जो इंडियन एक्सप्रेस है, एक बहुत ही पॉपुलर न्यूज़पेपर है, उसमें क्लियरली आ गया है कि कल एक मीटिंग होने वाली है जो हमारे आप सबको पता है कि जितनी भी मीटिंग्स हैं एजुकेशन रिलेटेड, रमेश पोखरियाल जो है वो उसे गाइड कर रहे हैं। तो उन्होंने सबसे इनपुट मांगा था अबाउट Class 12th results और अब उन्होंने कल एक स्पेशल मीटिंग रखी है संडे के दिन। उस मीटिंग में वो डिस्कस करेंगे कि हमें कैसे एग्ज़ाम्स लेने हैं Class 12th के। अब उनके पास ओवरऑल एक मेन ऑप्शन जो उन्होंने निकाला है वो ये है कि वो लोग क्या करेंगे, सिर्फ मेजर सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम्स लेंगे। अब क्वेश्चन ये है कि यार मेजर सब्जेक्ट्स होते क्या हैं, है ना? आप लोगों को नहीं पता क्योंकि हमें बताया नहीं जाता। अब ये फिक्स नहीं है, बट इंडियन एक्सप्रेस ने ऑलमोस्ट बोल दिया है कि ऐसा हो सकता है कि सिर्फ मेजर सब्जेक्ट्स ही होंगे जिनके एग्ज़ाम लिए जाएंगे। तो जो सीबीएसई है वो कुछ 174 टोटल सब्जेक्ट्स आपको ऑफर करता है अक्रॉस इंडिया, बट उनमें से सिर्फ 20 ही मेजर सब्जेक्ट्स बोले जाते हैं जो आप लोग लेते हैं। यूजुअली हर बच्चे के पास ये सब्जेक्ट्स होते हैं, physics, chemistry, maths, biology, history, political science, business studies, accountancy, geography और आपका इंग्लिश। तो ऐसे बहुत आपके 10 और सब्जेक्ट्स हैं, ये कुछ एग्जाम्पल है उनके। तो अब होता क्या है कि जब हम यार अपना सब्जेक्ट लेते हैं तो हमें कुछ 5 या 6 सब्जेक्ट्स लेने होते हैं, राइट? उसमें से 4 आप हमेशा मेजर लेके देख ले रहे होगे। आप अपना कॉम्बिनेशन देख लो, you might have 4 major subjects. तो गवर्नमेंट ने ये सोचा है कि हम मेजर सब्जेक्ट्स ही रखेंगे। अब उनके पास 2 प्रपोजल्स हैं। पहला प्रपोजल ये बोलता है कि एग्जिस्टिंग फॉर्मेट से आप सब जो भी एग्ज़ाम है वो लो एट द डेजिग्नेटेड सेंटर। अब इसका मतलब क्या है, थोड़ा ध्यान से सुनना। एग्जिस्टिंग फॉर्मेट मतलब जो भी अभी का फॉर्मेट है, जो भी आज तक था, थ्री थ्री आवर एग्ज़ाम कहाँ पे होता है, एक स्पेशल स्कूल जाते हो आप लोग, है ना, डेजिग्नेटेड सेंटर जाते हो, अपने स्कूल में नहीं देते आप ये एग्ज़ाम। तो उन्होंने बोला लो सिर्फ मेजर सब्जेक्ट्स के लिए, बट जैसे चल रहा है वैसे चलने दो। बट अब इस प्रपोजल की कुछ रिक्वायरमेंट्स है, इसलिए ये प्रपोजल गवर्नमेंट के लिए थोड़ा सा मुश्किल है, स्पेशली राइट now, क्योंकि इसमें टाइम बहुत चाहिए होगा। ठीक है, बहुत सारी टाइम विंडो चाहिए होगी। पहली चाहिए होगी प्री एग्ज़ाम एक्टिविटी, मतलब एग्ज़ाम सेट करना है या फिर जो भी सेटिंग करनी है उस सब के लिए 1 महीना चाहिए गवर्नमेंट को। फिर 2 महीने चाहिए एग्ज़ाम कंडक्ट करने के लिए, रिजल्ट भी बनाना है। उसके बाद 45 डेज चाहिए कंपार्टमेंट केसेस को देखने के लिए। सो जो प्रपोजल 1 है इसकी काफ़ी रिक्वायरमेंट है, है ना। तो अब इसी के चलते उनके पास एक प्रपोजल 2 है कि उसमें क्या करना है, उनको थोड़ा सा सब कुछ जल्दी करेंगे। कैसे करेंगे, एग्ज़ाम लेंगे सिर्फ मेजर सब्जेक्ट्स का, और वो भी अपने स्कूलों में। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि प्रपोजल 2 में थोड़ा सा जो पैटर्न है उसको चेंज कर दिया जाएगा। कैसे, इसके लिए अब क्या क्या हमें चाहिए, हमें थोड़ा सा जो आपका सेंटर्स है वो डबल करने पड़ेंगे ताकि हर सेंटर में कम लोग बैठें। उसके बाद विद इन 45 डेज ये ख़त्म कर, जहाँ आपको पहले तीन साढ़े तीन महीने लग रहे थे, यहाँ पे उसको आप 45 डेज़ में ख़त्म करना चाहते हो। एग्ज़ाम की ड्यूरेशन होगी सिर्फ 90 मिनट्स। पहले कितनी होती है आपकी, यूजुअली कितनी होती है, 180 मिनट्स, उसका हाफ कर दिया इन्होंने। क्वेश्चंस जो होंगे वो सिर्फ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। उसके बाद अब इन्होंने और क्या बोला है कि आपको यूजुअली चार एग्जाम्स देने पड़ेंगे। तीन आपके मेजर सब्जेक्ट जो हम अभी बात कर रहे थे, जैसे मान लो आप साइंस से हो तो मे बी आप फिजिक्स दोगे, केमिस्ट्री दोगे, मैथ्स दोगे, और एक वन लैंग्वेज, वन लैंग्वेज जो भी आपके पास लैंग्वेज है, यूजुअली सबके पास इंग्लिश होती है, तो आप उसका एग्ज़ाम दोगे। नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इस प्रपोजल की वो ये है कि जो ये एग्ज़ाम्स हैं दो फेजेज़ में कंडक्ट किए जाएंगे। अब वो क्या होता है, क्योंकि आज से पहले कभी भी एग्ज़ाम फेजेज़ में नहीं हुए। तो I am sure आप सबने देखा होगा जैसे इलेक्शंस होते हैं फेजेज़ में कि पहले एक जगह फिर दूसरी जगह, सिमिलरली वही होगा। बट यहाँ पे रीज़न कुछ और है। यहाँ पे रीज़न ये है कि वो चाहते हैं कि इंडिया में कुछ ऐसी जगहें हैं, कुछ ऐसी लोकेशंस हैं जहाँ पे कोविड की सिचुएशन अभी थोड़ी सी कंड्यूसिव है, which means Covid अभी वहाँ पे थोड़ा ठीक है, थोड़ा कंट्रोल में है, तो पहले गवर्नमेंट वहाँ एग्ज़ाम्स लेना चाहती है। उसके बाद एक दो हफ्ते बाद गवर्नमेंट क्या कोशिश करेगी कि दूसरे फेज़ में वो दूसरी जगह एग्ज़ाम ले लें जहाँ पे सिचुएशन अभी थोड़ी ख़राब है बट धीरे धीरे करके ठीक हो जाएगी। तो इसलिए गवर्नमेंट ने दो फेजेस सोचे हैं इसके लिए। अब एक और लोगों के मन में बहुत डाउट है कि अगर आप इस बार एग्ज़ाम नहीं दे पाते हो और जब भी एग्ज़ाम्स होते हैं आप किसी भी रीज़न से नहीं दे पाते हो, तो गवर्नमेंट आपको वापस से रीअपियर करने का ऑब्वियसली ऑप्शन देगी। तो this is what government has decided. तो बहुत ही हमने सिंपल रखा है इस वीडियो को, सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन दिया है without wasting your time here and there. So please share it and let's see what happens tomorrow. Please subscribe. Thank you.